बड़ी खबर है ज्योत्सना की अब तक हम बता रहे थे कि आज प्रधानमंत्री मोदी की ज़ेलेन्स्की से बात होगी, लेकिन उससे पहले प्रधानमंत्री मोदी आपको बता दें नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पुतिन से भी बात करेंगे। Vladimir Putin राष्ट्रपति रशिया के, उनसे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात होगी और बताया जा सकता है कि देखिए प्रधानमंत्री मोदी की ये दूसरी बातचीत होगी। 12 दिन हो चुके हैं युद्ध के, इस 12 दिन के युद्ध में युद्ध लगने के बाद प्रधानमंत्री मोदी इससे पहले एक बार बातचीत कर चुके हैं और एक बार फिर से उनकी ये दूसरी बातचीत होने जा रही है। और प्रधान
अब अब बिल्कुल, अब अब आप ये सोचिए, आज दोनों ही देश यूक्रेन और रशिया के बीच भी तीसरे राउंड की बैठक होनी है। उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ज़ेलेन्स्की से बात करेंगे, ज़ेलेन्स्की से बात करने के बाद वो रशिया के पुतिन से बात करेंगे। तो अब आप इस पूरे पैटर्न को समझ सकते हैं। अब जो ये बात होगी, क्या उस बात में दोनों ही देशों को शांति के लिए समझाया जाएगा या किसी तरह की दोनों ही देशों में?
हम्म नहीं, देखिए दोनों चीजें दोनों चीजें हो सकती है।
जी
उसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि जो सुमी में 700 फंसे हुए हैं हमारे स्टूडेंट्स, उनको कैसे बाहर निकालना है, ये भी एक एजेंडा हो सकता है।
हाँ।
हमारे साथ कर्नल टिकू मौजूद है।
जी
सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आप देखते हैं इसको कि प्रधानमंत्री मोदी की ज़ेलेन्स्की से बातचीत होना, पुतिन से बातचीत होना, बारहवें दिन युद्ध से पहले भी उनसे बातचीत हो चुकी है उनकी, और इस बार अगर बातचीत होगी तो आपको क्या लगता है कि भारत क्या ऐसी चीजें हैं जो रख सकता है सामने इनके?
देखिए, अगर आप पूरे विश्व के ऊपर नज़र डालेंगे, बहुत कम आपको ऐसे लीडर मिलेंगे जिनके ऊपर सहमति हो, होगी मीडिएशन की। और हमारे प्रधानमंत्री एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनके ऊपर सहमति रूस की भी हो सकती है और ज़ेलेंस्की भी हो सकती है। आपने तो खुद ही देखा, हम यूक्रेन के जो यहाँ पर एम्बेसडर है, उन्होंने खुद ही रिक्वेस्ट किया कि उनको मध्यस्थता करनी चाहिए। रशिया के साथ हमारे बहुत अच्छे संबंध हैं, अमेरिका के साथ हमारे स्ट्रेटजिक संबंध हैं। तो मुझे लगता है हमारे प्राइम मिनिस्टर एक ऐसे व्यक्ति हैं आज जो दोनों को रिकनसाइल करा देंगे। और ये ज़रूर बात है कि वो अपने स्टूडेंट्स को वहाँ से बाहर लाने की बात भी करेंगे, लेकिन मुझे लगता है वो मुद्दा नहीं है।
जी।
मुद्दा है किसी न किसी तरीके से दोनों को, पुतिन और ज़ेलेंस्की को एक नेगोशिएटिंग टेबल पर लाने का। और मैं आपको भविष्यवाणी करता हूं कि अगले दिनों में हमारे प्राइम मिनिस्टर इसमें बहुत बड़ा रोल निभाएंगे।
जनरल शर्मा भी हमारे साथ कर्नल टिकू बने हुए हैं, उनसे भी इस पर रिएक्शन ले लेते हैं। जनरल शर्मा, आज दोनों ही देश रशिया और यूक्रेन के बीच तीसरे दौर की बातचीत होगी। उस तीसरे दौर की बातचीत से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ज़ेलेन्स्की से बात करना, उसके बाद पुतिन से बात करना, ये कितना इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट रहेगा दोनों ही देशों में शांति के लिहाज से?
धन्यवाद। मैं एक बात कहना चाहूंगा कि जो दूसरे दौर की बातचीत हुई थी गोमेल में, उसमें ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर्स की बात की गई थी, जो शहरों को चारों तरफ घेरा लगा हुआ है, वहां से जो पॉपुलेशन है और वहां के लोगों को निकाला जाए। ये I S I C R C Indian International Red Cross के थ्रू होना था, पर ये जो डिसीजन हुआ था कि भाई हम वहाँ पे हम शांति करेंगे और लोगों को निकालेंगे, वो सक्सेसफुल नहीं रहा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।